देखिए Negative Marking को लेकर सरिता जी मैं आपको क्लियर कट कॉन्सेप्ट बताता हूं कि Negative Marking को कैसे डील करना है। पहले जो क्वेश्चन आता है वो सब आप कर लीजिएगा, ठीक है। डेढ़ सौ क्वेश्चन है, आपको एक एक वो बता रहा हूं मैं कि आपको साठ पैंसठ सत्तर क्वेश्चन आता होगा, उसमें से सही गलत मिला के सत्तर क्वेश्चन कर लिया, बाकी अस्सी क्वेश्चन आप में आप फंस गए कि मैं क्या करना हूं। आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आना है, ठीक है। अब क्वेश्चन में से ऑप्शन एलिमिनेट कीजिए। ऑप्शन एलिमिनेट क्या होता है, मैं आपको अभी तो मेरे पास कोई क्वेश्चन नहीं है, मैं आपको एग्जांपल के तौर पर समझाता हूं कि इंडिया का सबसे बड़ा पोर्ट कौन है, पोर्ट मतलब बंदरगाह कहाँ पे है, ठीक है। अब वहां पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एक है फॉर एग्जांपल पटना, दूसरा है लखनऊ, तीसरा है कलकत्ता और चौथा है आपको भोपाल। अब अपना आईक्यू लगाइए, आप कुछ नहीं आता आईक्यू लगाइए कि पटना में पोर्ट क्यों होगा, बंदरगाह क्यों बनेगा, पटना तो बीच में है, लखनऊ बीच में है, भोपाल बीच में है, तो हो सकता है कि कलकत्ता में हो। मैं एक एग्जांपल देकर समझा रहा हूं। इस तरह से ये इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑप्शन एलिमिनेट नहीं होगा, लेकिन क्या होगा कि आप दो, एक या दो ऑप्शन एलिमिनेट कर लीजिएगा। जब एक या दो ऑप्शन एलिमिनेट कर लीजिएगा तो आपका सही होने का चांस फिफ्टी परसेंट हो जाता है। आप बहुत सारे यूपीएससी में इस तरह से सिखाया जाता है, कराया जाता है, और मैं भी आपको बताऊंगा कि कैसे ऑप्शन एलिमिनेट करता है, एलिमिनेट किया जाता है, ठीक है। एक भी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया आपका फॉर एग्जांपल, तो अब आपका तीन में से सही होने का परसेंटेज थर्टी थ्री परसेंट हो गया, पहले ट्वेंटी फाइव परसेंट था। तो तुक्का लगाने से पहले आप क्वेश्चन का ऑप्शन एलिमिनेट कीजिएगा, और ऐसा जब आप पूरा सब सिलेबस एक बार पढ़ के जा रहे हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं आएगा जो बियॉन्ड आपको कुछ समझ ही में नहीं आएगा क्या है। कई क्वेश्चन ऐसा होता है ना कि आपको आइडिया लग जाता है कि ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब देखिए कभी-कभी क्या होता है कि जैसे ये पूछा कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की, ठीक है। अब इस यहाँ ऑप्शन है सोलह सौ बत्तीस, सत्रह सौ चौहत्तर, अठारह सौ सत्तावन और सोलह सौ एक, ठीक है। अब देखिए सत्रह सौ चौहत्तर और अठारह सौ सत्तावन की हम बात नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि तब तक जो इंग्लिश कंपनी थी वो सेटल हो चुकी थी। अब बचा हमारे पास सोलह सौ एक और सोलह सौ बत्तीस। अब दो ऑप्शन तो आपने एलिमिनेट कर दिया ना, क्योंकि आपको हिस्ट्री आपके दिमाग में है कि अठारह सौ सत्तावन तक तो भाई डच का नामो निशान नहीं बचा था यहाँ पे। आपका दो ऑप्शन घट गया, अब सोलह सौ एक और सोलह, बिल्कुल आपको नहीं पता है कि क्या है सोलह सौ एक है कि सोलह सौ बत्तीस। अब सोलह सौ एक और सोलह सौ बत्तीस में आप तुक्का मारिएगा तो आपका फिफ्टी परसेंट चांस है कि सही होगा, आंसर सोलह सौ बत्तीस है, ठीक है। मैं एक और क्वेश्चन देखता हूं। अब देखिए ये क्वेश्चन है बीपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है, चौंसठवीं बीपीएससी में पूछा गया है। कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए, ठीक है। ऑप्शन है आरा, पटना, लखनऊ और वाराणसी। अब कुंवर सिंह बिहार के, हम लोग को पता है कुंवर सिंह हम लोग बचपन से पढ़ चुके हैं, तो लखनऊ और वाराणसी तो आप ऐसे एलिमिनेट कर दीजिए, बचा पटना और आरा। तो पटना और आरा में से आपको एक पे टिक लगाना है। तो इस तरह से 100% क्वेश्चन में ये, ये तरीका नहीं लगेगा, इंप्लीमेंट नहीं होगा। लेकिन अगर आपके पास जो 40-50 क्वेश्चन है उसमें से आपने 10 क्वेश्चन में भी ये तरीका लगा दिया और 10 क्वेश्चन में से आपके 5-6 सही हो गया, तो सोचिए कि आपको 6 क्वेश्चन सही हो गए। तो आंख बंद करके तुक्का नहीं मारना है, दिमाग फोड़ना है, हर क्वेश्चन पे दिमाग फोड़ना है आपको कि ये कैसे सही होगा, ये क्या होगा, इसका क्या कर सकते।